नमस्कार दोस्तों, मैं Raj Narayan एक बार फिर आप लोगों के साथ। दोस्तों, एक बार एक संत के पास एक चोर आया और उसने कहा कि मुझे भगवान से भेंट करा दीजिए। संत ने कहा, ये संभव नहीं है, तुमने जीवन भर चोरी की है, ये तो कभी संभव नहीं हो सकता। चोर उस समय चला गया, लेकिन कुछ दिन बाद आया और फिर उसने संत के पैर पकड़ लिए। बोले, मैंने आपके बारे में बहुत कुछ सुन रखा है, आप मुझे कृपया करके भगवान से भेंट करा ही दीजिए। आज मैं आपको छोड़कर नहीं जा सकता जब तक आप मुझे भगवान से भेंट नहीं कराएंगे। संत ने जब चोर की जिद सुनी तब उन्होंने कहा कि ठीक है, तुम मेरे साथ आओ। संत उसे एक पहाड़ी के पास लेकर गए और चोर के ऊपर एक बड़ा सा पत्थर लाद दिया और बोले, इसको लेकर चढ़ो, सबसे ऊपर शिखर पर जाओगे, वहां पर तुम्हें भगवान से भेंट हो जाएगी। चोर उस पत्थर को लेकर ऊपर चलने लगा। थोड़ी दूर बाद जाते जाते आगे रास्ते में वो धड़ाम से गिर पड़ता है, उसकी सांसें फूलने लगती है और संत से बोलता है कि अब मेरे बस की बात नहीं है इस पत्थर को लेकर, इतना भारी पत्थर मैं लेकर नहीं जा सकता। तब संत ने चोर से कहा कि जब तुम एक पत्थर के भार को उठाकर आगे नहीं ले जा सकते हो तो जीवन भर तुमने पाप जो किया है उस पाप के बोझ को लेकर जाकर तुम कैसे भगवान से भेंट कर सकते हो, तुम्हें कभी भगवान से भेंट नहीं होगी। दोस्तों, इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि हमें भी जीवन में कभी गलत काम नहीं करना चाहिए। अगर हमने जीवन में गलत काम किया है तो फिर जो है भगवान का आशीष या प्रभु का आशीष हमें उस प्रकार से नहीं मिल पाएगा। दोस्तों, इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि हमें भी जीवन में कभी गलत काम नहीं करना चाहिए। अगर हमने गलत काम किया तो धीरे-धीरे उस गलत काम का भार हमारे ऊपर रहेगा और फिर हमें भगवान का आशीर्वाद ठीक से नहीं मिल सकता। दोस्तों, हमारी ये कहानी अगर आपको अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए। अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन दबाना ना भूलें। नमस्कार।